तो जय नमस्कार साथियों, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं स्टूडेंट आज के इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आप सभी भी railway RPF constable 2024 एग्जाम की तैयारी कर रहे तो यकीन माने स्टूडेंट आज के क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट आज की इस क्लास के अंदर हम लोग बात करने वाले railway RPF constable 2024 एग्जाम के लिए काफ़ी most important and exam oriented आप सभी के लिए सारे प्रश्न लिए गए हैं। तो आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस क्लास को एंड तक जुड़ देखिएगा, क्योंकि सारे प्रश्न आप सभी के लिए सिलेक्टेड लिए गए हैं। तो चलिए स्टूडेंट आज की इस क्लास को स्टार्ट करते पहले प्रश्न के साथ। एंड पहला प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की बात करते हैं तो ये हो जाएगा आप सभी का अठारह सौ पचासी में। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। स्टूडेंट अगर आप सभी को हर एक प्रश्न का अगर आंसर पता होगा तो आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि ऑप्शन नंबर ए का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ऐसे आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर लिख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का अगला प्रश्न है, करें कि निम्नलिखित युगों में से सिंधु सभ्यता किस युग में पड़ती है। तो सिंधु सभ्यता की बात करते हैं कि सिंधु सभ्यता किस युग में पड़ती है, तो फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का आदि ऐतिहासिक काल। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का थ्री नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा आश्रम इंद्रियों पर स्वयं रखने और संयम रखने और बौद्धिक विकास करने के शिक्षा देता है, यानी कि इनमें से कौन सा ऐसा आश्रम है, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ब्रह्मचर्य आश्रम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का अगला प्रश्न पूछा गया फोर नंबर, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, कह रहे कि भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का वर्णन किस भाग में किया गया है। तो कह रहे कि भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का वर्णन की बात किया जाए तो भाग थर्ड आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा option number B. And student इस क्लास के अंदर मैं बताने वाला हूं कि आप लोग कैसे पांच टॉपिक ऐसा कौन कौन सा है जिससे कि आप सभी के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट प्रश्न पूछा ही जाता है और पूछा जाएगा आप सभी के आने वाले एग्जाम में भी, ठीक है ना।
चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। आप सभी का फाइव नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? संसार का सबसे बड़ा फूल की बात किया जाए कि कौन सा फूल हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा rafflesia. Rafflesia option number B आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। सिक्स नंबर प्रश्न आप सभी से यहाँ पर पूछा जा रहा है कि दिल्ली के किस सुल्तान को उसकी उदारता के कारण ला, लाख बख्श पुकारा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते सेवन नंबर प्रश्न है कि भारत में राष्ट्रीय आय का संकल आ, संकलन कौन करता है? भारत में राष्ट्रीय आय का संकलन कौन करता है? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। आप सभी का एट नंबर प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि चमगादड़ निम्नलिखित में से किस कारण से अंधेरे में उड़ सकते हैं? जो चमगादड़ होते हैं वो अंधेरे में भी उड़ सकते हैं, इसका कारण होता है वे पराश्रव्य ध्वनि तरंगे उत्पन्न करते हैं। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। नाइन नंबर प्रश्न है कि किस देश में कुल क्षेत्रफल का सर्वाधिक प्रतिशत वनाच्छादित है? तो राइट आंसर हो जाएगा नाइन का ऑप्शन नंबर डी यानी कि Suriname. Suriname option number D आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। टेन नंबर प्रश्न है कि भारत के संविधान का ढांचा तैयार करने के लिए संघीय व्यवस्था की योजना किस देश से ली गई है? ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। ये जगह उसी का स्विट्जरलैंड से लिया गया है। ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा स्विट्जरलैंड। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि गैस के गुब्बारे में हाइड्रोजन गैस की जगह हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह क्योंकि यह अधिक अस्थायी होता है ना। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ये अधिक अस्थायी होता है। चलिए अगला प्रश्न आपसी का बारह नंबर कि फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयुक्त गैस कौन सा है? फलों को कृत्रिम रूप से तो एसिटिलीन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, एसिटिलीन गैस हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं कि तीन बीघा कॉरिडोर जोड़ता है, तीन बीघा कॉरिडोर कौन जोड़ता है? तो बांग्लादेश और भारत हो जाए, भारत बांग्लादेश और भारत को जोड़ता है, ठीक है ना।
चलिए अगला प्रश्न चौदह नंबर की किस क्षेत्र से उत्कृष्ट कार्य को पुलित्जर पुरस्कार के लिए मान्यता दी जाती है? किस क्षेत्र से उत्कृष्ट कार्य को पुलित्जर पुरस्कार के लिए मान्यता दी जाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का चौदह का ऑप्शन नंबर बी यानी कि साहित्य और पत्रकारिता हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी स्टेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते चौदह नंबर की चित्तौड़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने किया था? चित्तौड़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने किया था? तो पंद्रह का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि राणा कुंभा ने किया था। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा राणा कुंभा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं सोलह नंबर की कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो कंप्यूटर डाटा की सबसे छोटी इकाई की बात करते हैं तो ये बीट हो जाएगा। बीट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत की तटरेखा है, तो भारत की तटरेखा की बात करें तो पचहत्तर सौ किलोमीटर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत की सबसे लंबी सुरंग जवाहर टनल किस राज्य में स्थित है? तो ये आपसी की बात करें तो जम्मू कश्मीर में हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि चंद्र ग्रहण तब लगता है, तब होता है जब जब आप सभी के सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है तब आप सभी के चंद्र ग्रहण होते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग कौन सा है? तो इंसुलिन की कमी के कारण होने वाले रोग की बात करें तो डायबिटीज़ होता है, डायबिटीज़। चलिए अगला प्रश्न है कि वायुमंडलीय वायुमंडल वायुमंडल आयु में वायु में ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना होता है? तो 21 का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि 21 परसेंट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि इंडिया वीनस फ्रीडम पुरस्कार पुस्तक लेखक हो जाएंगे आप सभी के मौलाना आज़ाद हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न 23 नंबर की भारत का सर्वाधिक प्रदूषित नगर कौन सा है? तो ये हो जाएगा अलंकेश्वर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि श्रम दिवस की स्थिति को मनाया जाता है, तो श्रम दिवस की बात करें तो एक मई को मनाया जाता है। एक मई आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अमीर खुसरो का नाम जोड़ा जाता है, तो ये हो जाएगा आप सभी का सितार के आविष्कार के लिए। तो आज के ये लास्ट क्वेश्चन था। आप सभी को क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप सभी की क्लास अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि प्रश्न आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया। तो पहले प्रश्न की ओर बात करते, पहला प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि देखनी किस भारतीय राज्य से संबंधित लोक नृत्य है। तो देखने की बात करते हैं कि देखनी किस राज्य किस भारतीय राज्य के संबंधित लोक नृत्य है। तो ऑप्शन नंबर ए में आप सभी का मध्य प्रदेश, बी में बिहार, सी में गोया गोया और डी में दिया हुआ आप सभी के पश्चिम बंगाल। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, गोवा का हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि 320 ईस्वी से 550 ईस्वी के बीच भारत पर किस राजवंश का शासक था। यहाँ पर आपसे इसके प्रश्न हिस्ट्री से पूछा गया है, कह रहा है कि आ, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि गुप्त वंश ने शासन किया था। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का तीसरा नंबर प्रश्न है। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि बिंबावती देवी किस भारतीय किस भारतीय नृत्य शैली की प्रतिपादक हैं। ये भी क्वेश्चन आप सभी के आप सभी के आरपीएफ वाले एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है ना। कह रहा है कि बिंबावती देवी किस भारतीय नृत्य शैली की प्रतिपादक है, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का मणिपुरी, मणिपुरी हो जाएंगी। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो अगला प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि भारत के किस राज्य में रामसर साइटों की संख्या सबसे अधिक है। भारत के किस राज्य में रामसर साइटों की संख्या सबसे अधिक है, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि तमिलनाडु में इसकी संख्या बहुत ही काफी है। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। एंड स्टूडेंट आज की इस क्लास के अंदर मैं आप सभी को ऐसे पांच टॉपिक के बारे में बताने वाला हूं। यहाँ पर कि दोस्तों आप सभी अगर पांच टॉपिक को जान जाते तो आप सभी की इस पांच टॉपिक से आप सभी के एग्जाम में पांच से छह नंबर कंफर्म होने वाले हैं। और ये पांच टॉपिक कौन कौन सा है आप लोग इस वीडियोस के अंदर जानेंगे कि आखिर ये पांच टॉपिक ऐसा कौन सा है जिससे कि आप सभी के एग्जाम में बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। अगला प्रश्न कर रहा है कि नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, तो यहाँ पर आपसे इसे पूछा जा रहा है कि नगर, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है, तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का कर्नाटक। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस हड़प्पा स्थल में यज्ञ वेदी मिले हैं, यानी कि फायर अल्टर मिला था, यानी कि जैसे कि जो यज्ञ होता है ना वहां पर जो हवन होता है हवन कुंड मिला था, तो कहां से मिला था? ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है कालीबंगा, बी में दिया हुआ हड़प्पा, सी में दिया है मोहनजोदड़ो और तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि कालीबंगन में मिला था, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का सेवन नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन the day of stone drinking milk पुस्तक के लेखक कौन है? तो यहाँ पर आपसे से पूछा गया है कि the day of stone drinking के लेखक कौन है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का Sudha Murty, option number C आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का अगला प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन स्थगित किया था? यानी कि महात्मा गांधी जी ने किस वर्ष में असहयोग आंदोलन को स्थगित किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 1922 ईस्वी में उन्होंने असहयोग आंदोलन को स्थगित किया था। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। नाइन नंबर प्रश्न यहाँ पर पूछा जा रहा है कि निम्न में कौन से प्राणी द्विपार्श्व समिति वाले पूर्ण प्रगुह्य है प्रगुह्य है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का एनेलिडा, एनेलिडा आप सभी का option number B is right answer हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्न लोक नृत्य में कौन सा मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित नहीं है? यानी कि ऐसा कौन सा लोक नृत्य है जो कि मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि लाहो जो हो जाएगा वो मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं ग्यारह नंबर। एंड स्टूडेंट अभी तक आप सभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। चलिए अगला प्रश्न है कि मानव आंख के रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब कौन सा होता है? यानी कि आंख के जो मानव आंख के रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वो कौन सा होता है, कैसा होता है? तो वो वास्तविक और उल्टा होता है। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, वास्तविक उल्टा होता है। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते बारह नंबर कि मुंबई के सिद्धिविनायक सिद्धि विनायक मंदिर ने भक्तों को विद्युत मंच प्रदान करने के लिए वित्तीय साधनों के दान हेतु किस बैंक के साथ हाथ मिलाया है? यानी कि जो ये जो बम्बई के जो ये मंदिर है वो अपना जो दान में जो मिले पैसा को किसके साथ हाथ मिला देने के लिए, साधनों को प्रदान करने के लिए? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एसबीआई को, एसबीआई के साथ हाथ मिलाया, ठीक है ना, एसबीआई हो जाएगा।
चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं तेरह नंबर की अठारह ईस्वी के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल की बात करते हैं तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लॉर्ड कैनिंग आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और अठारह की क्रांति की बात करें स्टूडेंट, यहाँ पर थोड़ा सा इंपोर्टेंट पॉइंट्स को नोट करिएगा कि जो अठारह की जो क्रांति थी वो कहाँ से स्टार्टिंग थी, तो वो क्रांति आप सभी के मेरठ से स्टार्ट हुई थी। मेरठ आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, चौदह नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा जलमार्ग भारत को श्रीलंका से अलग करता है? निम्न ऐसा कौन सा जो जलमार्ग है जो कि भारत को श्रीलंका से अलग करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का पाक जल डमरू मध्य जो हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। अगला प्रश्न यहाँ पर कह रहा है कि निम्न, निम्नलिखित में से कौन सा देश क्वाड समूह का सदस्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा देश क्वाड समूह का सदस्य नहीं है? तो फ्रांस आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पर स्टूडेंट आप सभी को बता रहा हूँ कि बार बार बता रहा हूँ कि आप सभी के लिए सारे जो प्रश्न है ना काफी इंपोर्टेंट है, आप सभी के लिए सारे प्रश्न, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का सोलह नंबर यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है कि मुद्रा स्फीति को नियंत्रित करने के लिए सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन से राजकोषीय नीतिगत उपाय किए गए हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यहाँ पर सार्वजनिक व्यय और सार्वजनिक ऋण में कमी हो जाएगा। यहाँ पर कमी यहाँ पर नहीं रहना चाहिए, इसको यहाँ पर आना चाहिए, ठीक है, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो चुका है। यहाँ पर देखिए कह रहा है कि सार्वजनिक व्यय और सार्वजनिक ऋण में कमी हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, सत्रह नंबर है कि साम्राज्य की स्थापना संगम राजकुमार हरिहर और बुक्का ने किया था। ऐसा कौन सा साम्राज्य था जिसका स्थापना राजकुमार हरिहर और बुक्का ने किया था? तो विजय साम्राज्य की स्थापना इन्होंने किया था, दोनों लोग मिलकर के, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार भारत के नागरिकों के लिए उपलब्ध है और विदेशियों के लिए नहीं? यानी कि ऐसा कौन सा अधिकार है जो कि नागरिकों के लिए तो उपलब्ध है लेकिन विदेशियों के लिए नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सार्वजनिक रोजगार के मामलों में समानता। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं कि पोम्पल पोम आ, पोमल हॉर्स शब्द निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? पोमल शब्द की बात करते हैं, पोमल जो हॉर्स शब्द है वो आप सभी के जिम्नास्टिक में बोले जाते हैं। जिम्नास्टिक ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, ट्वेंटी नंबर प्रश्न है कि भारत की महिला बैडमिंटन टीम ने किस देश के खिलाफ बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप 2024 का खिताब जीता है? करेक्ट, भारत की महिला बैडमिंटन टीम ने किस देश के खिलाफ बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप 2024 का खिताब जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा उसी का थाईलैंड, ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा थाईलैंड। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, ट्वेंटी वन नंबर प्रश्न है कि इम इम्परफेक्ट किसकी आत्मकथा है? इम्परफेक्ट किसकी आत्म आत्मकथा है? ट्वेंटी वन का हो जाएगा आप सभी का संजय मान, मांजरेकर हो जाएंगे, मांजरेकर, ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, आप सभी का ट्वेंटी टू नंबर प्रश्न है कि यदि हम सफल राष्ट्रीय उत्पादन से मूल ह्रास घटते हैं तो हमें प्राप्त होने वाली कुल आय का माप कहलाता है। राइट आंसर हो जाएगा उसी का निवल राष्ट्रीय उत्पादन यानी कि एनएनपी कहलाता है, ठीक है, एनएनपी हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, ट्वेंटी थ्री नंबर है कि नागालैंड की आगामी जनजाति, नागालैंड की आगामी जनजाति द्वारा फरवरी के महीने में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? फरवरी महीने में त्यौहार की बात किया जाए उसी के कि सेकरेनी, सेकरेनी उत्सव हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, सेकरेनी उत्सव हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, ट्वेंटी फोर नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संविधान की प्रस्तावना में नहीं है? यानी कि ऐसा कौन सा यहाँ पर शब्द है जो कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में नहीं है? तो संघीय ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, ट्वेंटी फाइव नंबर है कि रेड लीफ, रेड लीफ रेखा निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की सीमाओं का सीमांकन, सीमांकन करती है? तो ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, पाकिस्तान के साथ करती है। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं, ट्वेंटी सिक्स नंबर की भारत का एकमात्र सक्रिय जलवायु ज्वालामुखी, सॉरी करें भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी अंडमान एवं निकोबार के द्वीप में स्थित है। ट्वेंटी सिक्स का हो जाएगा आप सभी का barren, barren option number C आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगला प्रश्न आपसे ट्वेंटी सेवन नंबर की निम्नलिखित में से कौन सा कर प्रत्यक्ष कर है? यानी कि इनमें से ऐसा कौन सा कर है जो कि आपसे के प्रत्यक्ष कर है? तो राइट आंसर हो जाएगा निगम कर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा निगम कर। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। अगला प्रश्न, भारतीय परमाणु कार्यक्रम के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? भारतीय परमाणु कार्यक्रम के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो 28 का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा होमी जे भाभा हो जाएंगे। Option number A Homi J Bhabha हो जाएंगे। चलिए अगला प्रश्न 29 नंबर की किस प्रकार की मंदिर वास्तुकार के तहत मंदिरों की संरचना एक तारे की तरह दिखाई जा दिखाई देते हैं देती है और इसे तर्कीय संरचना के रूप में जाना जाता है, तारकीय संरचना के रूप में जाना जाता है। तो वेसर शैली हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा वेसर शैली। अगला प्रश्न है कि प्रयाग प्रशस्ति की रचना समुद्रगुप्त के राजकवि हरिसेन ने किस भाषा में की थी? तो थर्टी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि संस्कृत में किया था, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला प्रश्न है कि अखिल भारतीय मुस्लिम लीग और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा लखनऊ समझौते पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? तो थर्टी वन का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 1916 हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आप सभी का कि प्राचीन शहर चंपा को जाता है, चपा चम चपा को जाता है, महाजनपद की राजधानी माना जाता है। तो थर्टी टू का हो जाएगा आप सभी का right answer option number C, यानी कि अंग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं थर्टी थ्री नंबर की जनवरी 2024 तक भारत में किस राज्य की छत पर सौर ऊर्जा क्षमता सबसे अधिक है? तो थर्टी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गुजरात हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी गुजरात आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं थर्टी फोर नंबर की Dada Saheb Phalke international film festival awards 2024 के दौरान फिल्म उद्योग में उत्कृष्ट योगदान पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मौसमी चटर्जी हो जाएंगी। चटर्जी ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, मौसमी चटर्जी हो जाएगा।
चलिए अगला प्रश्न 35 नंबर की निम्नलिखित में से कौन से भारत के प्रमुख भौगोलिक विभाजनों में हाल ही के, हाल ही के भू आकृति है? तो 35 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि हिमालय और उत्तरी मैदान हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि वैज्ञानिक क्रांति को केंद्रीय विज्ञान और एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा जम्मू और कश्मीर में शुभारंभ किया गया था। यह क्रांति किस फसल की खेती से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का lavender. Lavender option number C आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। थर्टी सेवन नंबर का है कि जब मैग्नीशियम रिबन को ऑक्सीजन में जलाया जाता है तो यह परिवर्तित हो जाता है। तो जब इसे इसे जलाया जाता है तो ये परिवर्तित हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, मैग्नीशियम में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि किस देश ने भारत के खिलाफ आईसीसी आईसीसी अंडर 19 और 19 पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2024 फाइनल जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप का ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का 39 नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, करें कि कौन सी रक्त वाहिकाएं ऑक्सीकृत रक्त को हृदय से शरीर के अन्य भागों में पहुंचाती है? तो 39 का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का धमनियां हो जाएंगी, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। 40 नंबर प्रश्न की निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में हंड्रेड ड्रम्स महोत्सव मनाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा मेघालय, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला प्रश्न है कि 1 फरवरी 2024 को किसने यूपीएससी के सदस्य के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ ली? राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का Sanjay Sharma, option number C आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि Abhinav Bharat the secret revol revolutionary society 1904 में निम्नलिखित में से किसके द्वारा आयोजित किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा वी डी सावरकर के द्वारा। चलिए अगला प्रश्न है कि समूह 16 के तत्वों के सबसे बारीक कोष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो ऑप्शन के 6 हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति मृत्यु दंड को क्षमा कर सकता है? तो अनुच्छेद बहत्तर के तहत कर सकते हैं, ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित पंचायती योजनाओं में, पंचवर्षीय योजनाओं में कौन सी योजना अनावृष्टि और दो युद्धों के कारण प्रभावित होती है? तो ये हो जाएगा आपसी के तृतीय पंचवर्षीय योजना। अगला प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रपति पद के चुनाव कौन आयोजित करता है? फोर्टी सिक्स का हो जाएगा भारत भारत निर्वाचन आयोग हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है कि दिल्ली सल्तनत काल में तब काल ए नासिरी की रचना किसने किया था? फोर्टी सिक्स का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि मिनहाज ए सिराज हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस पादप जंग के जगत के पौधों को सेवाल के रूप में जाना जाता है? फोर्टी एट का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी यानी कि थैलोफाइट हो जाएगा। अगला प्रश्न, कौन सा अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी स्टार्टअप इसरो के P S L V C five eight XPoSat mission के दौरान माइक्रो सैटेलाइट उप उप प्रणाली का प्रदर्शन करने के लिए तैयार है? तो ये हो जाएगा आप सभी का ध्रुव स्पेस हो जाएगा। चलिए आज के इस लास्ट प्रश्न को बात करते हैं, निम्नलिखित में से किस समिति के अध्यक्ष ने भारत के संविधान में मूल कर्तव्यों के एक नए हिस्से को शामिल करने की सिफारिश की थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा स्टूडेंट, आपसे कमेंट बॉक्स में देना है। एंड देखते हैं कितने स्टूडेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में दे पाते हैं। तो आज के इस क्लास को यहीं तक एंड करते हैं। आपसे क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपसे क्लास अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में student. Thanks for watching my class.